हे गाइज, हमेशा की तरह स्वागत है आपका हमारे YouTube channel computer learning support में। सो गाइज, काफ़ी लोगों ने कमेंट किया था कि सर mongodb डेटाबेस सर्वर कैसे इंस्टॉल एंड कॉन्फ़िगर करते हैं, इसका एक प्रॉपर वीडियो बनाइए। तो आज के इस वीडियो में mongodb database server and client दोनों एक साथ बताऊंगा कैसे आप बिना किसी एरर के विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम में इंस्टॉल एंड कॉन्फ़िगर कर सकते हो। यहाँ पे मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ, तो वीडियो को स्किप मत करना, वीडियो को पूरा देखना ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। ओके, तो सबसे पहले आपको mongodb सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना पड़ेगा। उसके लिए कोई भी ब्राउज़र ओपन करना है एंड गूगल में जाके सर्च करना है mongodb डाउनलोड। यहाँ पे mongodb का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन होकर आएगा और यहाँ पे लिखा है mongodb कम्युनिटी सर्वर डाउनलोड। तो इस पर आपको सिंपली क्लिक करना है एंड थोड़ा सा नीचे आना है। यहाँ पे आप देख सकते हो एक सेलेक्ट पैकेज का ऑप्शन है, इस पर सिंपली आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ऑटोमेटिक लेटेस्ट वर्जन सेलेक्ट हो जाएगा एंड then यहाँ पे आपको प्लेटफॉर्म सेलेक्ट करना है, किस प्लेटफॉर्म पे आप इंस्टॉल करना चाहते हो, जैसे कि विंडोज़ पे या लिनक्स पे या फिर मैक पे। तो यहाँ पे हम विंडोज़ पे करने वाले हैं, तो यहाँ पे प्लेटफॉर्म आपको सिंपली विंडोज़ सेलेक्ट कर लेना है। एंड then यहाँ पे पैकेज आपको देखने को मिलेगा, पैकेज में आपको सिंपली यहाँ पे एम एस आई सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे सिंपली तीनों सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे डाउनलोड ऑप्शन देखने को मिलेगा, जस्ट आपको डाउनलोड पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप डाउनलोड पे क्लिक करोगे तो ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो ये डाउनलोड हो रहा है। अब यहाँ लेफ्ट साइड में टूल्स का ऑप्शन है, इस पर सिंपली क्लिक करना है एंड then यहाँ पे mongodb shell पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको mongodb shell डाउनलोड लिखा हुआ आएगा, तो यहाँ पे थोड़ा सा आपको नीचे जाना है एंड then यहाँ पे ऑटोमेटिक लेटेस्ट वर्जन सेलेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे भी प्लेटफॉर्म आपको विंडोज सेलेक्ट कर लेना है, बट यहाँ पे आपको याद रहे पैकेज यहाँ पे आपको एम एस आई नहीं करना है, यहाँ पे पैकेज आपको जिप सेलेक्ट करना है। ओके, तो यहाँ पे पैकेज जिप सेलेक्ट करने के बाद सिंपली यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो दोनों फाइल डाउनलोड हो रहा है, तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा वेट करना है जब तक कि दोनों फाइल डाउनलोड नहीं हो जाता। ओके, अब यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे कंप्यूटर में दोनों फाइल जो है डाउनलोड हो गया। यहाँ पे अगर आप डाउनलोड में भी जाके देखोगे तो यहाँ पे दोनों फाइल देख रहे हो आप, दिखाई दे रहा है। तो वैसे ही आपको भी ये दोनों फाइल डाउनलोड पहले कर लेना है। ओके, अब यहाँ पे आपको mongodb windows जो लिखा है इस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के लिए जस्ट सिंपली इस पर डबल क्लिक कर दो, इंस्टॉल होना है स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ इंस्टॉलेशन के लिए आपके पास ऐसा इंटरफेस ओपन होकर आएगा। यहाँ पे सिंपली आपको नेक्स्ट करना है एंड then यहाँ पे आप देख सकते हो आई एक्सेप्ट लाइसेंस एग्रीमेंट है, इस पे सिंपली चेक मार्क लगा देना है एंड then अगेन नेक्स्ट करना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो चूज सेटअप करने के लिए बोल रहा है, तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेगा, एक कंप्लीट और एक कस्टम। तो यहाँ पे सिंपली आपको कंप्लीट पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ ऑप्शन वगैरह दिया गया है, बाय डिफॉल्ट इसका डायरेक्टरी वगैरह जो भी जहाँ पे इंस्टॉल हो रहा है सब कुछ दिखाई दे रहा है डिटेल्स, ठीक है। तो ये ऑटोमेटिक सब कुछ सेलेक्ट हो गया है, यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं करना है। सो सिंपली यहाँ पे आप नेक्स्ट पे क्लिक कर दो।
अब यहाँ पे आप देख सकते हो install mongodb compass का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। mongodb compass basically mongodb का ग्राफिकल टूल है। Okay, so make sure install mongodb compass यहाँ पे चेक मार्क जरूर लगा दो। अगर चेक मार्क यहाँ पे नहीं लगा है तो यहाँ पे चेक मार्क लगा के देन आपको सिंपली नेक्स्ट करना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो फाइनली इंस्टॉल करने के लिए बोल रहा है, तो सिंपली आप इंस्टॉल पे क्लिक कर दो। यहाँ पे अगर एस एन नो करने के लिए बोलेगा तो सिंपली आपको एस कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो इंस्टॉलेशन जो है वो स्टार्ट हो गया है। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा वेट करना है जब तक ये अच्छे से इंस्टॉलेशन कंप्लीट नहीं हो जाता। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हो फाइनल इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो गया एंड फिनिश का ऑप्शन आ गया है। तो यहाँ पे फिनिश पे क्लिक कर दो एंड यहाँ पे अभी आपको कुछ नहीं करना है, तो सिंपली आप इसको क्लोज कर दो एंड इसको भी क्लोज कर दो। ओके, अब हम फिर से डाउनलोड में जाएंगे एंड यहाँ पे जो हमने दूसरा जिप फाइल डाउनलोड किया था उसको एक्सट्रैक्ट करेंगे। तो एक्सट्रैक्ट करने के लिए इस पर राइट क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे एक्सट्रैक्ट का ऑप्शन है, सिंपली एक्सट्रैक्ट कर देंगे। अब यहाँ पे आप देख सकते हो एक्सट्रैक्ट करने के बाद सेम उसी नाम से एक फोल्डर बन के आ गया। तो इस फोल्डर को सिंपली कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आपको अपने सी ड्राइव में जाना है। सी ड्राइव के अंदर इस फोल्डर को पेस्ट कर देना है। यहाँ पे आप देख सकते हो एक्सट्रैक्ट किया हुआ mongodb shell folder को हमने सी ड्राइव में रख दिया। ओके, तो ऐसे ही आपको भी इस फोल्डर को सी ड्राइव में रख देना है। अब लास्ट स्टेप आपको इन्वायरमेंट वेरिएबल सेट करना है। ओके, तो उसके लिए आपको सी ड्राइव के अंदर प्रोग्राम फाइल्स को ओपन करना है एंड देन यहाँ पे आपको mongodb नाम का एक फोल्डर देखने को मिलेगा, इसको ओपन करना है। देन सर्वर में जाना है। देन mongodb का लेटेस्ट वर्जन का यहाँ पे फोल्डर देखने को मिलेगा, इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको बिन नाम का एक फोल्डर देखने को मिलेगा, इसको ओपन करना है एंड देन यहाँ पे जाके आपको इस पाथ को कॉपी कर लेना है। ओके, अब कीबोर्ड में आपको विंडोज़ बटन प्रेस करके सर्च करना है ई एन वी। तो जैसे ही आप ई एन वी टाइप करोगे तो यहाँ पे आपके पास edit the system environment variables आएगा, इसको ओपन करना है। देन यहाँ पे आप देख सकते हो इन्वायरमेंट वेरिएबल का ऑप्शन है, इसको ओपन करना है एंड यहाँ पे पाथ पे डबल क्लिक करके ओपन करना है एंड देन न्यू पे क्लिक करके यहाँ पे हमने जो पाथ कॉपी किया था उसको पेस्ट कर देना है। ओके, अब आपको फिर से सी ड्राइव में जाना है एंड यहाँ पे हमने जो मंगो एस एच नाम का फोल्डर रखा था उसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे बिन नाम का एक और फोल्डर देखने को मिलेगा, इसको ओपन करना है एंड यहाँ से इसका भी पाथ सिंपली कॉपी कर लेना है।
देन फिर से एडिट इन्वायरमेंट वेरिएबल में जाके यहाँ न्यू पे क्लिक करके इस पाथ को भी पेस्ट कर देना है। यहाँ पे आप देख सकते हो हमने दोनों पाथ जो है पेस्ट कर दिया। आप सिंपली आपको ओके कर देना है यहाँ पे, एंड यहाँ पे भी ओके कर दो, एंड यहाँ ओके करने के लिए बोले यहाँ पे भी ओके कर दो। सो गाइस फाइनली हमने mongodb सर्वर एंड क्लाइंट दोनों इंस्टॉल एंड कॉन्फ़िगर कर लिया। ओके, अब मैं आपको mongodb डेटाबेस जो है एक बार ओपन करके भी दिखा देता हूँ। इसके लिए आपको कमांड प्रॉम्प्ट ओपन करना है एंड यहाँ पे कमांड प्रॉम्प्ट में सबसे पहले आपको mongodb का वर्जन चेक करना है। तो इसका वर्जन चेक करने के लिए यहाँ पे आपको टाइप करना है mongod space hyphen hyphen version and enter. यहाँ पे आप देख सकते हो हमने जो वर्जन इंस्टॉल किया था वो यहाँ पे दिखाई दे रहा है। ओके सो गाइज अगर आप में भी ऐसा दिखाई दे रहा है तो इसका मतलब आपने अपने लैपटॉप में mongodb जो है वो अच्छे से इंस्टॉल कर लिया। ओके, अब आप mongodb डेटाबेस सर्वर से कनेक्ट हो सकते हो। यहाँ पे mongodb सर्वर से कनेक्ट होने के लिए आपको सिंपली टाइप करना है mongo S H and enter. तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा mongodb सर्वर जो है उससे अच्छे से यहाँ पे कनेक्शन हो गया। ओके, एंड एक चीज़ यहाँ पे और मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपको कुछ भी एरर आ रहा है यहाँ पे या फिर सर्वर कनेक्ट नहीं हो रहा है, सिंपली आपको रन ओपन करना है एंड यहाँ पे आपको टाइप करना है services dot M S C, then okay करना है। तो यहाँ सर्विसेज में आने के बाद आपको mongodb सर्वर्स देखना है रनिंग स्टेटस में है या नहीं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो mongodb सर्वर जो है वो रनिंग स्टेटस में है। अगर ये रनिंग स्टेटस में नहीं है तो सिंपली इसको सेलेक्ट करना है एंड यहाँ पे रिस्टार्ट बटन देखने को मिलेगा। सिंपली यहाँ रिस्टार्ट पे क्लिक करके mongodb सर्वर को रिस्टार्ट कर देना है। ओके, mongodb सर्वर रिस्टार्ट होने के बाद आपको फिर से कमांड प्रॉम्प्ट में जाना है एंड मंगो एस एस कमांड चला के आपको फिर से mongodb सर्वर से कनेक्ट करना है। तो आपका mongodb सर्वर यहाँ पे आसानी से कनेक्ट हो जाएगा।
तो दोस्तों बस फिलहाल वीडियो में इतना ही। देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपका कोई सवाल है, सुझाव है तो नीचे कमेंट करना मत भूलिएगा। अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक एंड शेयर नहीं किया तो लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए हमेशा रोजाना ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो लेकर आता रहता हूँ। मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।